नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लॉकडाउन के मोड़ पर झारखंड। झारखंड में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के लिए एक बार फिर से लॉकडाउन लगाने की तैयारी है। बता दें, सरकार के स्तर पर आपदा प्रबंधन विभाग पूरे मामले पर पैनी नजर रख रहा है। सीएम हेमंत सोरेन मंगलवार को इस पर हाई लेवल कमेटी के साथ बिगड़ते हालात पर चर्चा कर बड़ा फैसला ले सकते हैं। कोरोना के बढ़ते संक्रमण पर लगाम कसने के लिए राज्य सरकार एक बार फिर से सार्वजनिक स्थानों को सील कर सकती है। बता दें, स्कूल, कॉलेज, पार्क, मंदिर, गुरुद्वारा, चर्च, मस्जिद, मॉल, पार्क और सिनेमा हॉल आदि बंद किए जा सकते हैं। यहाँ तक कि शादी विवाह समेत दूसरे आयोजन पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। झारखंड में स्कूल कॉलेज हो सकते हैं बंद, सरकार आज ले सकती है कड़ा फैसला। झारखंड में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सरकार मंगलवार को राज्य हित में कड़ा फैसला ले सकती है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में छह अप्रैल को उच्च स्तरीय समिति की बैठक बुलाई गई है। इस बैठक में आपदा मंत्री बन्ना गुप्ता के अलावा मुख्य सचिव, गृह विभाग के प्रधान सचिव, आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव, स्वास्थ्य सचिव, परिवहन विभाग के सचिव आदि शामिल होंगे। बता दें, इस बैठक में पिछले पंद्रह दिनों के कोरोना वायरस के संक्रमण की स्थिति की समीक्षा होगी और कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने पर सरकार गंभीर निर्णय लेगी। Jharkhand digi school mobile app का सात लाख बच्चे करने लगे उपयोग। Jharkhand digi school mobile application में अब तक सात लाख बच्चे निबंधन करा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करने लगे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से Jharkhand digi school mobile application शुरू किया गया। इसे छात्रों की पढ़ाई में सहायक पाया जा रहा है। राज्य के पैंतालीस हजार स्कूलों में पहली से बारहवीं कक्षा तक में पढ़ रहे करीब पचहत्तर लाख बच्चों को समय की मांग के अनुसार गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने की दिशा में सरकार काम कर रही है। रांची के सड़कों पर आज से सख्ती। रांची की सड़कों पर मंगलवार से कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के अनुपालन को लेकर सख्ती बढ़ेगी। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सोमवार को रांची राजधानी में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले को देखते हुए इसे नियंत्रित रखने के लिए जरूरी निर्देश उपायुक्त को दिए हैं। बता दें, बाजारों में बेवजह घूमने, बिना मास्क पहने लोगों और सामाजिक दूरी का अनुपालन नहीं करने वालों के खिलाफ सख्ती की जाएगी। वहीं सामाजिक दूरी का अनुपालन नहीं करने वाले दुकानों, मॉल, शोरूम के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। धनबाद में दस कंटेनमेंट जोन में कर्फ्यू। धनबाद में कोरोना संक्रमित व्यक्ति के मिलने के बाद दस क्षेत्रों में कंटेनमेंट जोन बनाया गया है। बता दें, अपर समाहर्ता सह सीओ जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार धनबाद श्याम नारायण राम ने इसके लिए आदेश जारी किया है। पॉजिटिव व्यक्ति के निवास स्थान को एपी सेंटर चिन्हित करते हुए कंटेनमेंट जोन एवं बफर जोन का निर्माण कर तत्काल प्रभाव से अगले निर्देश तक कर्फ्यू लगाने का आदेश दिया है।
होमगार्ड जवानों का जेल भरो आंदोलन स्थगित। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन ने सोमवार को जेल भरो आंदोलन के अपने कार्यक्रम को स्थगित कर दिया है। बता दें, जेल भरो आंदोलन में करीब पंद्रह हजार होमगार्ड जवान को शामिल होना था। जेल भरो आंदोलन का कार्यक्रम शुरू होने से पूर्व ही झारखंड सरकार की ओर से वार्ता के लिए बुलाया गया। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से वार्ता में प्रदेश महासचिव राजीव कुमार तिवारी, प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश उप सचिव, प्रदेश महिला अध्यक्ष आदि शामिल थे। रांची डीसी ने जारी किए दो हेल्पलाइन नंबर। कोरोना महामारी के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए रांची जिला प्रशासन की ओर से लगातार सभी जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। बता दें, आम लोगों को परेशानी से बचाने के लिए जिला प्रशासन की ओर से हेल्पलाइन नंबर जारी की गई है। उपायुक्त रांची की ओर से ट्वीट कर इसकी जानकारी दी गई। बता दें, किसी भी प्रकार की मदद की जरूरी हो या एम्बुलेंस की आवश्यकता हो तो कॉल कर मदद पा सकते हैं। इसमें पहला नंबर जीरो छः सौ इक्यावन बाईस डबल जीरो डबल जीरो आठ तथा दूसरा नंबर जीरो छः सौ इक्यावन बाईस डबल जीरो डबल जीरो नौ है। झारखंड के कुछ इलाकों में भूकंप के आए झटके। सोमवार की रात करीब नौ बजे झारखंड, बिहार और पश्चिम बंगाल के कुछ इलाकों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। बता दें, राजधानी रांची समेत संथाल परगना का इलाका साहेबगंज में भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए हैं। हालांकि कहीं से कोई जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप का केंद्र सिक्किम नेपाल बॉर्डर पर था। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर 5.4 मापी गई है। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की प्रैक्टिकल परीक्षा 6 अप्रैल से। झारखंड में मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 की प्रायोगिक परीक्षा 6 अप्रैल से शुरू होगी। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने परीक्षा सामग्री जिलों को भेज दी है, जबकि इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए school college Jharkhand academic council से परीक्षा सामग्री ले गए हैं। बता दें, स्कूल कॉलेजों को कोरोना से बचाव के निर्देश का अनुपालन करते हुए परीक्षा लेने को कहा गया है। ये परीक्षा 27 अप्रैल तक चलेगी। झारखंड में एक हज़ार छियासी नए संक्रमित मिले हैं, जो रांची से पाँच सौ उनहत्तर, बोकारो से बावन, चतरा तीन, देवघर छब्बीस, धनबाद चौबीस, दुमका छप्पन, पूर्वी सिंहभूम निन्यानवे, गढ़वा नौ, गिरिडीह आठ, गोड्डा छः, गुमला तेईस, हजारीबाग तेरह, जामताड़ा बाईस, खूंटी आठ, कोडरमा बीस, लातेहार बीस, लोहरदगा पंद्रह, पाकुड़ अठारह, पलामू दो, रामगढ़ पैंतीस, साहिबगंज तीस, सिमडेगा ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम से सत्रह मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में सोमवार को 10 मरीज की मौत हुई है, जो रांची से तीन, बोकारो से एक, धनबाद से एक, जमशेदपुर से दो, लातेहार एक, साहिबगंज एक व सिमडेगा से एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या ग्यारह सौ चालीस है, वहीं एक्टिव केस अंठावन सौ बयासी है। भारत में छियानवे हज़ार पाँच सौ तिरसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है, वहीं एक्टिव केस सात लाख तिरासी हज़ार आठ सौ चौवालीस है।
समग्र शिक्षा अभियान के तहत सरकारी स्कूलों को मिलेगी 25 करोड़ रुपए की किताबें, पहली बार जनजातीय भाषा की किताबें भी। समग्र शिक्षा अभियान के तहत झारखंड के पैंतीस हजार चार सौ सैंतालीस सरकारी स्कूलों के पुस्तकालयों को पैंतीस पॉइंट थ्री फाइव करोड़ रुपए की किताबें दी जाएगी। बता दें, एक स्कूल को कम से कम तीन हजार रुपये से लेकर अधिकतम बीस हजार रुपये तक की किताबें दी जाएगी। खास बात यह है कि योजना के तहत पहली बार जनजातीय भाषा की तीन लाख बीस हजार किताबें भी सरकारी स्कूलों को दी जाएगी। झारखंड शिक्षा परियोजना ने किताबें की आपूर्ति की तैयारी पूरी कर ली है। झारखंड लोक सेवा आयोग ने पंचम उपसमाहर्ता सीमित परीक्षा का परिणाम सोमवार को जारी कर दिया है। बता दें, यह परीक्षा चार पदों पर नियुक्ति के लिए आयोजित की गई थी। इनमें दो पर अनारक्षित तथा एक एक क्रमशः बी सी वन तथा एस टी श्रेणी के हैं। झारखंड ने केंद्र से तुरंत मांगे दस लाख वैक्सीन। कोरोना टीकाकरण को लेकर लोगों में उत्साह काफ़ी बढ़ा है, लेकिन इसकी व्यवस्था बदहाल है। बता दें, राजधानी रांची में ही कई केंद्रों पर टीका ही नहीं तो अधिसंख्य केंद्रों पर इंतजाम पूरी तरह फीका था। टीका लेने पहुंचे लोगों की बैठने की भी उचित व्यवस्था नहीं थी। बता दें, राज्य में टीका की भी कमी हो गई है। स्थिति यह है कि वर्तमान में लगभग दो लाख डोज ही टीका उपलब्ध है। इसमें अधिसंख्य कोविशील्ड का टीका है, जबकि चार से पाँच हजार कोवैक्सीन दूसरी डोज के लिए सुरक्षित रखे गए हैं। इधर राज्य सरकार रविवार से आठ दिनों का विशेष टीकाकरण अभियान की भी शुरू कर चुकी है। इसमें प्रतिदिन लगभग डेढ़ लाख डोज की खपत है। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने केंद्र से अविलंब दस लाख डोज की मांग की है। बाहर से आने वाले हर व्यक्ति की जांच, रांची उपायुक्त। कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए रांची जिला प्रशासन की ओर से लगातार कदम उठाया जा रहा है। बता दें, इसके तहत रांची में पड़ने वाले दोनों रेलवे स्टेशन तथा दोनों बस स्टैंड पर कोरोना जांच अनिवार्य कर दिया गया है। रांची उपायुक्त की तरफ से जारी आदेश में कहा गया है कि बाहर से आने वाले यात्रियों की जांच में किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अगर कोई भी यात्री बिना जांच के बाहर निकल आता है तो संबंधित अधिकारी सीधे जवाबदेह होंगे। धन्यवाद।